हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे दोफ आज की इस वीडियो में मैं आपको भताने वाला हूँ कि प्रश्वाइब करें दो दोस्तों वीडियो को बिना देर के वे सिखरता से मैं आपको चेकबुक भरना सिखा देता हूं तो देख सकते हैं यह हमारा चेकबुक है यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले जो है यह आप गौर कर पा रहे होंगे तो सबसे पहले यहाँ पर डेट लिखा हुआ है ठीक है यहाँ पर डेट लिखा हुआ है और यहाँ पर देखे लिखा हुआ है कि केवल तीन महिने के लिए वैद है ठीक है तो यहाँ पर आपको डेट डाल देना है मैं आज का डेट यहाँ पर डाल देता हूँ ठीक है यहाँ पे आप गोर कर पारे होंगे लिखा हुआ पे कैड़ि आपको खुद से पैसा निकालना है अपने लिए ठीक, तो यहाँ पिलिखेगा yourself ठीक, अपने लिए पैसा निकालना है तो क्या लिखेगा योरसेल्फ अगर दोस्तों किसी दोस्त को पैसा देना है या फिर कोई रिसेदार को पैसा देना है तो उसका नाम लिख दिजिएगा तो खेर मुझे जो है वो अपने लिए BILL-01 निकालना है तो मैं यहां पर क्या लिखहूंगा है यूरसेलव ठीक है यूरसेलव यूरसेल sensors मैंने लिख दिया यानि हमें अपने लिए पैसा निकालना है ठीक है अब आगे देखिए रूपीज लिखा हुआ है दोस्तों रूपीज तो यहां पे कितना रूपीया निकालना है वो चीज डाल देना है ठीक है मान लिजए कि उपर में ध्यान रखेगा मान लिजए कि नहीं दोस्त को देना है पैसा तो यहाँ पर दोस्त का नाम लिखेगा ठीक है या फिर जिनको भी देना है कुल में अगर कि उनका नाम लिखना है अगर आपको खुद अपने लिए निकालना है तो फिर दोस्तों यहाँ पे yourself लिखना है ठीक है धियान रखेगा यहाँ पे rupees देखेए हमें जो है वो 5 जार निकालना है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 5,000 ठीक है 5,000 5,000 only ठीक है इस टैप से मैंने लिख दिया अब यहाँ पे दिखिए अदा करे में यहाँ पे आपको 5,000 लिखना है ठीक है यहाँ पे आपको क्या करना है तो 5,000 लिखना है दियान लखेगा दोस्तों यहाँ पे 5,000 लिखना है ठीक है मैंने लिख दिया पाज़ा रुपया अब यहाँ पे देख पारे होंगे लिखा हुआ है प्लीज साइन अब अब ठीक है यानि कि इसकी उपर आप साइन करें तो जो भी आपका साइन होगा जेस टैप से आप साइन करते होंगे दोस्तों उस टैप से आपको यहाँ पे साइन कर देना है चलिए मैं यहाँ पे साइन कर लेता हूँ अपना ठीक है तो यहाँ पे मैं अपना जो है वो साइन कर देता हूँ मैंने साइन कर दिया है यहाँ पे और फाइनली फिर इस चेक बुक को आपको फार देना है और फिर इसका जो पीछे है दोस्तों इसमें भी आपको एक सिगनेचर जो है वो कर देना है इसके पीछे में आपको जो है वो एक सिगनेचर कर देना है यहाँ पे ठीक है यहाँ पे आपको पीछे में एक सिगनेचर कर देना है और फिर यह चेक बुक को आपको जा करके किसी SBI के branch में आपको दे देना है उसके बाद यह जो check है उसे release कर दिया जाएगा और फिर आपको पैसा जो है वो payment कर दिया जाएगा ठीक है या फिर आप किसी दोस्त को रिसिदार को देते हैं तो उनको पैसा दे दिया जाता है तो आसा करता हूँ दोस्तों आपको checkbook fill करना आ गय सही है जाएगा.